हेलो दोस्तों तो फिर से एक नए वीडियो के साथ मेरे यूट्यूब चैनल रितुराज गाइड इंडस्टियल में आप लोग का स्वागत है अगर मेरे चैनल पे आप नहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेश कीजिए ताकि मेरे नए वीडि पता हूं विडियो के नीचे सेक्षन में आप कमेंट करके हमें बताई किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए मैं आप लोग के लिए वीडियो बना के अपलोड करूँगा और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप लोग को तह दिल से धन्यवाद तो चले इस वीडियो को शुरू करते हैं बहुत सारे लोग कहीने कहीं काम करते हैं किसी भी प्लांट में या कंपनी में काम करते हैं तो उनको यही नहीं पता होता है कि मेरा मिल कितने इंची का है यह मेकेनिकल का मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक होता है कि हम कितने इंची के मिल में काम कर रहे हैं तो यह जानना सबसे ज़रूरी होता है बाइद बएगर आपसे कोई पूछ दिया कि तुम्हारा मिल कितने इंची का है तो ही आप चुप हो जाते हैं नहीं बता पते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ कि अगर मिल है कितने इंची का है उसको मैं कैसे फाइंड करू कैसे निकालू तो आज आप लोग को यही बताऊंगा चाहे वो structure मिल हो या rolling मिल हो या कोई सभी मिल हो देसी मिल हो कोई सभी मिल हो आज वही जानेंगे तो अगर आप कहीं इंटर्वियू में भी जाते हैं तो पूछता है interviewer की इसके पहले आप जहां काम करते थे वहाँ पे कितने इंची का मिलता तो आपको पता नहीं रहता पता नहीं पाते हैं तो समझ जाता है ये बंदा काम नहीं किया हुआ है इसको salary कम देना है तो ये जानना बहुत जरूरी होता है तो अभी ये देखिए तीन रोल हैं और यहां पे इसके साइड में तीन cardan soft है एक दो तेन जो pinion gear box से जुड़ा हुआ है उसके just बाजू में अगर आप देखेंगे तो pinion gear box जो cardan soft से जुड़ा हुआ है जिससे वो pinion gear box जुड़ा हुआ है और उसके just बाजू में reduction gear box होता है तो चलिए थोड़ा और side से चलके उसको देखते हैं यह देखिए आपका LRS है जो motor को start करते हैं यह मिल का सबसे बड़ा motor होता है जिसको कहते हैं roughing motor तो यह roughing motor है यह हमारा roughing था जितना हम बता रहे हैं अभी वह पूरा roughing देखिए यह roughing है coupling से reduction box से जुड़ा हुआ है अब reduction box जो है आपका pinion से जुड़ा हुआ हुआ है तो इस मिल में flywheel नहीं लगा हुआ है इसमें जो LRS लगा हुआ है वह automatic LRS है अगर by the way अगर billet आता है और billet इस रोल में फंस जाता है तो क्या होगा जो हमारा LRS है automatic बंद कर देगा अबलब बंद हो जाएगा trip हो जाएगा जिससे motor बंद हो जाएगा और motor जलने का chances कम हो जाएगा और mill में जाएंगे जिसमें flywheel लगा होता है उसमें जो LRS होता है उसको हांस से गुमा के sort होता है और by the way इसमें अगर blade फंसता है तो जो motor होगा वो अगर दोड़े दोड़े electrical वाले नहीं बंद करेंगे तो motor जलने का chances ज्यादा रहता है तो इसलिए यह होता है कि flywheel अगर लगा होता है तो motor का protection नहीं होता है और flywheel नहीं लगा होता है जिसमें automatic LRS होता है उसमें motor का protection रहता है तो यह रहा आप लोग का छोड़ी सी जनकारी अब चलिए main point पर आते हैं तो सबसे पहले जो हम MIL का engine आपते हैं वो आपको pinion gearbox से ही पता चलता है कि कितने engine का MIL है तो चलिए यह है मिल के फीटर जो आपको बताएंगे कि कितने engine का होता है इंची टेप लेके दो रोलों के बीच का center to center हम लोग देखते हैं उसके बाद पता चल जाता है कि मिल कितने engine का है तो चलिए पास में मैं लेके चलता हूं थोड़ा सा यह आपका center to center दो रोल के बीच का center to center देखिए वहाँ पे 20 inch तो यह आपका ऐसे भी निकाल सकते हैं ऐसे भी देखेंगे तो आपको 20 मिलेगा वहाँ आप जाके देख सकते हैं यह डाउन तो डाउन तब भी आपको 20 मिलेगा उपर का भी निकाल के देख सकते हैं आप वह उपर अप 2 अप यहाँ भी आपको 20 inch ही मिलेगा देखिए और अगर आप center to center ले रहे हैं फिर वह आपको 20 inch मिलेगा उनलब आप कहीं से निकाल सकते हैं यह आप उपर से दो रूल लीजिए यह नीचे से दो रूल लीजिए ठीक है आपको दो रूल के बीच का देखना होता है जो पीनियन गेर बॉक्स होता है उसमें दो रूल के बी तो यह जो मेरा मिल है 22 inch का मिल है आप लोग भी ऐसे ही निकाल के पता कर सकते हैं कि आपका मिल कितने इंचिक है वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद